Hello everyone and welcome back to my channel आज की इस वीडियो में ओनलाइन घर बैठे अपनी पसंद की फोटो और सिगनेचर के साथ नया pen card apply करने का पूरा प्रोसेस step by step बताने वाली हूँ जिसमें आपको कोई भी documents कहीं भी send करने की जरूरत नहीं है और आपका pen card 10-15 दिनों के अंदर आपके address पे by post send कर दिया जाएगा सबसे पहले आपको Google Chrome पर जाकर NSDL pen card लिख कर सर्च करना होगा अब यहाँ आप पहले link पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक new page open हो जाएगा अब यहाँ पर सबसे पहले application type में आप new pen Indian citizen form 49A सेलेक्ट करेंगे category आप individual सेलेक्ट करेंगे next title में श्री, श्रीमती, कुमारी जिसके लिए भी आप pen card apply कर रहे हैं उनकी category सेलेक्ट करेंगे next नाम एंटर करना है यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि सबसे पहले आपको last name एंटर करना है फिर first name एंटर करना है और फिर middle name एंटर करना है अगर आपका single name है तो उस case में आप केवल last name में ही आप अपना नाम एंटर करेंगे first name और middle name ब्लैंक छोड़ देंगे next यहाँ पर date of birth डालेंगे जो की आप इस calendar से select कर सकते हैं next यहाँ पर email id एंटर करेंगे next यहाँ पर mobile number एंटर करेंगे अब नीचे यहाँ check box पर टिक करेंगे next यहाँ आपको captcha code दिया है जैसा लिखा है वैसा ही आप यहाँ type कर देंगे और फिर submit की option पर क्लिक कर देंगे अब यहाँ पर एक token number generate हो जाएगा अब नीचे यहाँ आप continue with pen application form पर क्लिक करेंगे एक new page open हो जाएगा अब यहाँ आपके सामने तीन options दिखाए देंगे अगर आप यहाँ first option select करते हैं तो जो भी photo आपके अधार card पर होगी वही photo आपके pen card पर आएगी और signature नहीं आएगा और अगर आप दूसरा option select करते हैं तो आप अपने पसंद का photo और signature pen card पर upload कर सकते हैं और अगर आप तीसरा option select करते हैं तो आपको physical documents by post send करने होंगे तो यहाँ आप दूसरे option को select करेंगे क्योंकि आपको अपने पसंद का photo और signature अप्लोड करना है पेज को नीचे scroll down करेंगे अब नीचे यहाँ पूछ रहा है whether physical pen card is required तो यहाँ आप yes को select करेंगे next यहाँ आप अपने अधार card के last के 4 digit एंटर करेंगे और नीचे यहाँ आप अपना नाम एंटर करेंगे जो भी आपका नाम अधार card पर है वो ही नाम आप यहाँ एंटर करेंगे अब पेज को नीचे scroll down करेंगे यहाँ आपकी सारे information भरी हुई है यहाँ पर आप अपना gender select करेंगे अब page को नीचे scroll down करेंगे अब यहां आपको अपने father का full name enter करना है यहां पर भी एक बात का ध्यान देना है पहले अपने father का last name enter करेंगे फिर first name enter करेंगे और फिर middle name enter करेंगे नीचे mother's name optional है इसे भरने की जरूरत नहीं है अब यहां आप next के option पे click कर देंगे इक new page open हो जाएगा यहां आपको source of income select करना है अगर आपको salary मिलती है तो आप यहां salary select करेंगे और अगर आपका कोई income नहीं है और अगर आप student है तो यहां आप no income select करेंगे आप अपने हिसाब से अपने source of income select कर लेंगे next है address for communication यहां आप residence select करेंगे अब नीचे residence address है यहां आप proper तरीके से अपना address फिल करेंगे क्योंकि इसी address पर आपका pen card by post deliver होगा इस section को आप बहुत ध्यान से भरेंगे इसी तरह से आप नीचे यहां office address भी फिल करेंगे लेकिन अगर आपका कोई office address नहीं है तो इसे आप blank छोड़ सकते हैं अब नीचे यहां आप country code select करेंगे यहां इंडिया select करेंगे और नीचे य open हो जाएगा यहां आपके area code, AO type, range code और AO number एंटर करना होगा इसके लिए simply यहां आपको select करना है Indian citizen नीचे यहां आप अपना state select करेंगे और यहां आप अपना city select करेंगे इसी तरह से यहां पर details आजाएंगी यहां आपके area का word number शो होगा यहां से आप select कर लेंगे select करने के बाद यहां आप उपर देखेंगे automatically आपका area code, AO type, range code और AO number फिल हो जाएगा अब नीचे यहां next के option पर click कर देंगे finally अब application के last page पर आजाएंगे यहां आपको id proof, address proof और date of birth proof देना होगा तो आप तीनों ही options में आधार काट select कर लेंगे अब नीचे declaration देना है, यहां आपका नाम आजाएगा और यहां आप himself, herself select कर लेंगे नीचे play center करेंगे, अब यहां आपको अपनी photo और signature upload करनी है जिसमें कि photo और signature का size 50K भी तक ही होना चाहिए साथ में जो dimensions दी गई है, उसी dimensions में ही आपकी photograph और signature होनी चाहिए अब यहां photo select करेंगे और upload के option पे click कर देंगे photo upload हो चुकी है, इसी तरह से अब signature select करेंगे और upload कर देंगे नीचे आपको document upload करना है, यहां हम अधार card as a document upload करेंगे यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आप जो भी document upload करेंगे वो PDF format में होनी चाहिए और size 300KB से जादा नहीं होनी चाहिए यहां आप document select करेंगे और upload पर click कर देंगे photo, signature और documents upload होने के बाद नीचे submit के option पर click कर देंगे एक new page open हो जाएगा, यहां आप अपने आधार card का first 8 digit enter करेंगे enter करने के बाद page को नीचे नीचे scroll down करते जाएगे आपकी complete application आजाएगे, इसे check करते जाएगे और नीचे proceed पर click कर देंगे अब आपको यहाँ 106 रुपए का payment करना है, जिसके लिए हम यहाँ third option को select करेंगे, page को scroll down करेंगे नीचे terms को accept करेंगे और proceed to payment के option पर click कर देंगे अब यहाँ आप pay confirm के option पर click कर देंगे अब यहाँ आप अपने credit card, debit card, internet banking, wallet, cash card, QR और UPI के थ्रू 106 रुपए का payment कर सकते हैं, यहाँ हम debit card के थ्रू payment करेंगे तो अपने cards details fill करने के बाद नीचे make payment के option पर click कर देंगे अब bank के थ्रू आपके register mobile number पर एक OTP आएगा OTP यहाँ enter करेंगे और उसके बाद make payment के option पर click कर देंगे यहाँ आप देख सकते हैं transaction successful हो चुका है अब यहाँ continue के option पर click कर देंगे next यहाँ terms को accept करेंगे और नीचे यहाँ दो options है यहाँ पर आप authenticate के option पर click करेंगे next यहाँ आप OTP authentication पर click करेंगे अब आपके register mobile number पर एक OTP send किया जाएगा उस OTP को आप यहाँ enter करेंगे और फिर submit के option पर click कर देंगे next यहाँ आप continue with e-sign के option पर click करेंगे अब एक new page open हो जाएगा यहाँ आप terms को accept करेंगे और अपना अधार number यहाँ enter करेंगे और send OTP पर click कर देंगे आपके register mobile number पर एक OTP आएगा OTP यहाँ enter करेंगे और verify OTP पर click कर देंगे और आपकी application e-sign हो जाएगे आपकी application successfully submit हो जाएगी और अब आपको कोई भी physical document send करने की जरूरत नहीं है नीचे आपकी application form है application form को open करने के लिए password एंटर करना होगा password आपका date of birth है date of birth एंटर करने के बाद OK पर click कर देंगे आपकी application form open हो जाएगी आप इसे reference के लिए download कर सकते हैं इसके बाद 10 से 15 दिन के अंदर digital pen card आपके email id पर और physical pen card आपके address पर by post send कर दिया जाएगा So I hope pen card apply करने का पूरा process आपको clear हो गया है और अगर आपको ये वीडियो helpful लगी हो तो please channel को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए और अपने friends को share कीजिए and thank you for watching this video